हेलो दोस्तों तो वेलकम है आपका मेरे ब्लॉग में। तो कैसे हो आप लोग? कमेंट करके ज़रूर बताना और मेरा ब्लॉग कैसा लगता है ये बताना मुझे। <coughs> मुझे थोड़ी खांसी हो गई, इसलिए बीच बीच में खांसी आती रहेगी तो उसको थोड़ा एडजस्ट कर लेना आप लोग। तो मैं यहाँ पे आ गई हूँ किचन में शाम का खाना बनाने, जो कि मैं बना रही हूँ रोटी। आटा ले लिया है, मैं आटा गूंदने जा रही हूँ अब। देख सकते हैं आप लोग, थोड़ा सा ही आटा गूंदूँगी पहले, क्योंकि ज़्यादा रोटी नहीं बनानी है, कोई खाएगा नहीं सही से, दो एक रोटी खाएगा कोई, जो भी खाएगा। मैं भी दो रोटी खाऊँगी, इससे ज़्यादा नहीं खा पाऊँगी। और मैंने गर्म पानी ले लिया है ये। थोड़ा सा नमक डालूँगी आटे में, क्योंकि ये सही रहता है, थोड़ा सा डाल लो तो। कभी कभार डाल लेती हूँ मैं तो ये मैंने नमक डाल दिया है। तो इस टाइम मैं बहुत लेट हो गई थी खाना बनाने के लिए तो मैंने आटा गूंद रही हूँ अब। तो आप लोग आज क्या बना रहे हैं कमेंट करके बताओ। और मेरा ब्लॉग कैसा लगता है ये भी कमेंट करके बताना, सब्सक्राइब ज़रूर करना और ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर करना। तो मैंने आटा बनाते हुए, आटा गूंदते हुए आ, क्या बोल रही हूँ मैं भी? <laughs> सॉरी, आटा गूंद रही हूँ मैं। ये गूंद के थोड़ी देर रखूँगी मैं आटे को, क्योंकि उसके बाद क्या होता है ना, अगर हम डायरेक्ट आटा गूंद के डायरेक्ट रोटियाँ बनाते हैं ना, फटी फटी रोटियाँ बनती है तो थोड़ी देर मैं पाँच मिनट रख देती हूँ आटा, ताकि आटा अच्छे से क्या कहते हैं, गुथ जाए। उसका रखने का थोड़ा सा रेस्ट देना सही रहता है आटे के लिए तो रोटियाँ अच्छी बनती हैं एकदम। तो वही, अब देखो मेरा आटा गूँथ गया है, देख सकते हैं आप, मैंने थोड़ा सा ही आटा गूँथा है। तो मैं ये नीचे से सूखा आटा निकाल रही हूँ। तो मैं यहाँ पे हाथ धो रही हूँ तब तक। और बर्तन भी बहुत सारे पड़े थे, वो भी धो दिए हैं मैंने, देख सकते हैं आप मेरे उसमें रखे हुए हैं, बाद में इनको लगाऊँगी मैं, टॉवल से हाथ पोंछ लेती हूँ। तो ये तवा मैंने रख दिया है। इस तवे का ना जो वो होता है लकड़ी का लगा हुआ होता है ना पकड़ने का, वो निकल गया तो इसलिए थोड़ा परेशान करता है ये, भारी है ये तवा इसलिए। तो यहाँ पे मैं एक बार हाथ और धो रही हूँ। अब मैं साफ़ तौलिया से अपने हाथ पोंछ रही हूँ, क्योंकि मेरी हाथ पोंछने की ही है।
और तवा गर्म होने के बाद तब तो आटा भी रेस्ट हो रहा है। मैंने सब्ज़ी बना ली है आज। आज मैंने सब्ज़ी, पापड़ की सब्ज़ी बनाई थी, <coughs> जो कि मैंने बहुत दिन बाद बनाई थी। मुझे बहुत पसंद है। और तवा ये पटा बेलन निकाल लिया है। क्या क्या बोल रही हूँ मैं, मुझे खुद नहीं पता है। तो ये है कैसरोल रोटी रखने का। आज मैंने इसको वॉश किया था सही से। एक दो दिन में मैं वॉश कर देती हूँ। ये एक इसका कपड़ा है जो मैंने ये कल धोया था इसका कपड़ा। इसमें मैं रोटियाँ रखूँगी। तो पहले मैं अपनी कान्हा जी के लिए रोटी बनाऊँगी, फिर उसके बाद हम अपनी रोटी बनाएँगे। पहले ये कान्हा जी की रोटी बनाऊँगी क्योंकि उनको लेट हो गया है खाना खिलाने के लिए और फिर सोना भी है इसलिए। तो अभी नौ बज गए हैं तो मैं जल्दी से पहले उनके लिए रोटी बना देती हूँ और खिला देती हूँ, फिर उनको सुलाने के बाद तब अपना खाना खा, हम बनाएँगे, तब खाएँगे हम लोग अपना खाना। तो ये मैं पतली सी रोटी बनाती हूँ उनके लिए, थोड़ी सी बड़ी होती है बस। फिर इसको मैं किसके साथ सर्व करूँगी उनके लिए आज मैंने रसगुल्ले मंगाए हैं, वो है और क्या कहते हैं दूध है और मक्खन के साथ उनको खिलाऊँगी आज। सब्ज़ी नहीं रखूँगी क्योंकि ये सब्ज़ी उनको इसमें होता है शायद लहसुन होता है, इसलिए नहीं रखूँगी। सिंपल सब्ज़ी होती है तब रखती हूँ मैं उनके लिए, नहीं तो नहीं। ये देखो पापड़ की सब्ज़ी बहुत थोड़ी सी बनाई है क्योंकि कोई खाता नहीं है ज़्यादा, मैं ही खाती हूँ। तो ये लोग तो थोड़ा बहुत खाएंगे, मेरे हस्बैंड और मेरी बेटी पता नहीं थोड़ा बहुत खाएगी, वो भी ऐसे ही है। तो उनके लिए रोटी बन गई है ये। तो यहाँ पे मैं अपने हस्बैंड से बात कर रही हूँ, मैं हंस रही हूँ कुछ बोलते हुए, और ये मेरी बेटी आ गई है, देख सकते हैं आप video में। <laughs> वो देखने के लिए आई आती है, जब भी मैं video बनाती हूँ ना, ऐसे शूट करती है तो आ जाती है। तो यहाँ पे मैं बात करती हूँ, रोटी बना रही हूँ। तो ये मैंने रोटी उनके लिए बना ली है। अब मैं इसमें रसगुल्ला रखूँगी, एक येलो वाला रसगुल्ला रखूँगी जिसमें केसर पड़ा हुआ होता है, वो वाला रखूँगी। तो ये मैं थोड़ा सा ही रखती हूँ, ज़्यादा तो <coughs> क्या है ना, बाद में हम लोग ही खाते हैं इसको, इनका उनका जो भी खाना होता है बाद में हम ही लोग खाते हैं उनको खिलाने के बाद। तो जो भी बचता है हम खा लेते हैं, प्रसाद के रूप में कोई भी खा लेता है घर में, जिसको भी खाना होता है। तो ये मैं लेके जा रही हूँ। और दूध उनके पास ही रखा है गिलास में, छोटे से गिलास में, तो वही ले लूँगी मैं।
तो अब मैं उनको खाना खिला के फिर आती हूँ। चलो चलते हैं मंदिर के पास। यहाँ पे मेरे कान्हा जी बैठे हुए हैं, देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं जल्दी जल्दी खाना खिला रही हूँ। उनके लिए मैंने अंगूर भी रखे हुए थे आज, क्योंकि ड्राई फ्रूट रखे हुए, वो ड्राई फ्रूट फ्रूट रखा हुआ था, रखा हुआ होता है ना कुछ घर पे, तो मैं उनको रख देती हूँ दोपहर में, जैसे शाम को ऐसे रख देती हूँ स्नैक्स वगैरह में। और बाकी तो वो उनका चार पांच टाइम का खाना होता ही है, सुबह का, दोपहर का, इवनिंग का, रात का, ऐसा होता ही है। कुछ ना कुछ हम उनको रखते रहते हैं, जो हम खाते हैं वही रखते हैं। ऐसा मैं कुछ ज़्यादा प्रॉपर ऐसे नहीं कि मैं हर समय उनमें ही लगी रहती हूँ, क्योंकि भगवान भी बोलते हैं अपना काम करो तभी कुछ होता है। ऐसे नहीं कि मेरी भक्ति में ही लगे रहो हर समय। तो उनकी भक्ति अगर हम पाँच मिनट भी मन से कर लेंगे ना तब भी बहुत है। अगर और मन से नहीं करेंगे, हम पूरा दिन भी बैठे रहेंगे तब भी है, कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए मैं उनको भी टाइम देती हूँ, खुद का भी परिवार देखती हूँ, ऐसे करके मैं सारा मैनेज कर लेती हूँ। तो उनको खाना खिला के मैं आ गई हूँ किचन में। तो अब ये बनाएंगे हम अपनी रोटियाँ। तो कान्हा जी को भी मैंने सुला दिया है और यहाँ पे मैं अपनी रोटियाँ बना लूँगी अपनी बेटी के लिए, अपने पति के लिए। बस जो भी ज़्यादा रोटियाँ नहीं बनाऊँगी, ऐसे छः सात रोटियाँ बनाऊँगी, आठ बनाऊँगी, आठ रोटियाँ बनाई थी हाँ मैंने। तो यहाँ पे रोटियाँ बनने के बाद मैं करती हूँ क्या, तो ये रोटियाँ बन गई हैं, देख सकते हैं आप लोग। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा किचन की स्लैब जो आटा गिर गया है ना उसको साफ़ कर दूँ। ये मैं प्रभु का खाना ले आई हूँ जो कि हम लोग खा लेते हैं प्रसाद के रूप में। तो ये मैं देख, दूध गिर गया था प्लेट में ही, तो उनको खिलाने के बाद हम लोग खा लेते हैं। अब मैंने अपनी प्लेट लगाई हुई है। उनके जो मेरे कान्हा जी का खाना जो होता है ना, उसको बाद में हम जब खाते हैं ना बहुत टेस्टी लगता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये इधर मैं खा रही हूँ खाना, पापड़ की सब्ज़ी जो कि मुझे बहुत पसंद है। मेरी बेटी की नज़र रसगुल्ले पे है जो खा रही है। और आप लोगों को मेरा ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।